प्राप्त होने के समाचार से, एक सिवभक्त के नाते मैं भी बहुत खुस हूँ, देश का हर सिवभक्त खुस है, सदियों से नंदी बाबा की जो पुर्तिच्छा थी कि कब मेरे भोले नात मिलें और कब मैं उनके दर्सन करूँ, तो वह साइद आउसर मानी न्याले के सर्वे हुआ, उस सर्वे के बाद जो स्यूलिंग मिले, उसके बाद वह सब अस्पश्रता हो गई है, मैं बहुत बहुत न्याले के फैस्टे का स्वागत करता हूँ, इस समाचार की खुसी को मैं सब्दों में ब्यक्त नहीं कर चाहता है, कि 1991 का ये वैलेशन हो रहा है, जो मुझे लगता है कि कांग्रेस की जब सरकार होती थी, तो वह ऐसे ही कानून बनाती थी, या ऐसे ही एक लाती थी, जिससे इस प्रकार के विशय को बढ़ावा देने का काम किया जाए, इस प्रकार के बिवाद कैसे रोके जाए, मानि नियाले को आदेश नहीं था, जो तमाम और सिराम जन भूमी आंदोलन जो समय हो रहा था तो उस आंदोलन को छोड़ करके बाकी में आंदोलन न किया जाए, यह आंदोलन के आधार पर वहाँ पर स्ट्रिवलिंग प्रकट नहीं हुए हैं, यह मानि नियाले में मुकदमा चलना था और मुकदमे के दवरान मानि नि करने वारे नेता जो बयान बाजी कर रहे हैं वह बयान बाजी से बाजा आए, उत्त्रप्रदेश का महोल बहुत अच्छा है, सब लोग खुस हैं, सच सामने आया है और सच सामने आने के बाद मानि नियाले जो आदेश देगा, मुझे लगता है कि हम सरकार के रूप में यह कह सकते हैं कि आदेश का पालन करेंगे और हर शिव भक्त इसका स्वागत करेंगा, धन्यूंदू